चंद्र जय भोलेनाथ दोस्तों।
ये शो तो होता है
रात की लगभग 11 बज गई है 11 पीएम।
नहीं नहीं आप पास है आप पास है ये मौका देने के लिए thank you very much.
और चलिए मैं अभी टीवी में बिग बॉस देख रहा था, तो चलिए मैं इसको पहले स्टॉप करता हूँ।
इनका चेहरा जितना ब्राइट है इनकी लाइफ में उतनी ही फाइट है। और इसके बावजूद इन्होंने जितने ग्रेस, गट्स।
और ये मेरा फेवरेट प्रोग्राम है, one of the favourite programs. तो ये मैं लगभग हर रोज़ देखता हूँ जब ये आता है साल में। इस साल इतना अच्छा नहीं आया इस साल का, तो चलिए मैं आपको अपना चैनल लगा दिया। तो यहाँ पे देखते हैं Nifty BankNifty क्या पोजीशन है। पहले तो 11 बज गई, आज फ्राइडे ही है। और ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ अभी बताऊँगा आपको। एस जी एक्स Nifty कहाँ है भाई? Nifty 50 gold, gold ये गोल्ड का भाव है। Nifty 50 क्यों नहीं आ रहा? हाँ, एस जी एक्स Nifty 21 पॉइंट ऊपर दिखा रहा है, 21 पॉइंट्स। डाउ जोन्स कहाँ पे इसमें दिखेगा अभी? डॉलर इंडेक्स 97 पे है, ब्रेंट क्रूड 90 के ऊपर आ चुका है, सिल्वर काफ़ी नीचे है 60,800, जो मैंने आज मेरे क्लाइंट को बोला था पक्का आएगा। मंडे से सिल्वर में बहुत बड़ी तेज़ी आएगी, मंडे से मंडे तक ये 60,000 का लेवल भी आएगा। और डाउ जोन्स क्यों नहीं आ रहा इसमें? चलिए उसमें देखते हैं दूसरे वाले चैनल में। इतनी देर में तो डाउ जोन्स दिखा देता है यार। एस जी एक्स Nifty दो बार आ गया, 118, NYMEX crude 87, Dow futures, Nasdaq futures 229, Dow Jones 127 point ऊपर। चलिए अब आज ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद क्या है कि मैं यहाँ पे एक बड़ा आपको स्टेटमेंट देना चाहता हूँ। मंडे को मार्केट खुलेगा ही 200 पॉइंट ऊपर, मंडे को मार्केट खुलेगा ही 200 पॉइंट ऊपर। और दिन के दौरान आप 300 से 500 पॉइंट की तेज़ी देखोगे ड्यूरिंग the day. 100 से 150 पॉइंट ऊपर खुलेगा कम से कम, कम से कम। अभी डाउ ऊपर जाए चाहे नीचे जाए उससे कोई लेन देन नहीं, इतना कॉन्फिडेंटली मैं क्यों बोल रहा हूँ, इसलिए वीडियो बना रहा हूँ। देखिए फिर से मैं आपको मार्केट दिखा देता हूँ। निक्कई तो ये तो आज का सिल्वर, रुकिए और बड़ा कर देता हूँ। Dollar rupee, dollar index 97.19, Brent crude 90.77, इतना ऊपर ब्रेंट क्रूड है। डॉलर इंडेक्स 97.20, डॉलर रुपीस पचहत्तर रुपया चार पैसा। चलो यार, कितना टाइम लगता है। आज हमारा Nifty 101 पे बंद हुआ, Nifty बैंक दो सौ two ninety two point minus में बंद हुआ था। थोड़ा जल्दी आ यार। गोल्ड सैंतालीस पाँच सौ हो गया है। S G X Nifty twenty one point plus में सत्रह एक सौ तेरह। डाउ जोन्स कितना है देखते हैं, एक सौ सत्ताईस पॉइंट था ना, चलिए उतना ही होगा, गोली मारिए उसको। तो जो भी है, मैं क्या बोल रहा हूँ, अच्छा सिल्वर का तो मैंने आज सुबह जब बासठ हज़ार चल रहा था तब मेरे दोस्त को बोला था कि आज साठ हज़ार आठ सौ पक्का आएगा, क्योंकि जब एक चीज़ गिरती है ना तो फ्राइडे को ज़रूर और गिरती है। थर्सडे को अगर गिरावट हो जाती है उसमें तो फ्राइडे को फिर चांस ही नहीं है वीक का नया हाई बनाने, वीक का नया लो ज़रूर बनता फिर। तो वो मेरा कंडीशन था। तो आज ये मेन मुद्दा की बात, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, डाउ जोन्स फ्यूचर अभी 115 चल रहा है ऊपर, मैं अभी अभी देखा हूँ स्क्रीन पे। तब तक बिग बिग बॉस भी लगा देता हूँ मैं इसमें। अब अपने को स्क्रीन क्या देखनी है, थोड़ा मैं बिना आवाज़ के थोड़ा देखते रहता हूँ, बाद में फिर से देखूँगा। मेरा one of the most favourite favourite program है और ये मैं रोज़ ही देखता हूँ। अगर सैटरडे संडे मेरी क्लास भी होती है तो मैं फिर आफ्टर क्लास देखता हूँ रिपीट वाले में, और थोड़ा बहुत अपना सी एन बी सी आवाज़ और ये जी बिजनेस देखता हूँ। और फिर हमारा जो चैनल है न्यूज़ वाला आज तक, और C N B C T V eighteen भी देखता हूँ रात को, कभी लेट नाइट सोफे पे बैठा रहा तो। तो अभी तो मैं आपको बोल रहा हूँ कि Nifty डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट तो ऊपर खुलेगा और दिन के दौरान 300 से 500 पॉइंट भी ऊपर जा सकता है। जैसा आज गया था 375 करीब गया था, तो 280 पॉइंट ऊपर गया था एक बार आज, दो सौ, दो सौ साठ पॉइंट। तो मंडे को हो सकता है 300 से 500 पॉइंट की तेज़ी हो। अब आप लोग बोल गए ऐसा क्यों बोल रहा है, ये पागल हो गया साला। पागल नहीं हुआ, बताता हूँ। एफ आई की अगर आप डाटा खोलोगे, मैं यहाँ पे डाटा खुलता है क्या देखता हूँ, चलिए डाटा मैं बता रहा हूँ आज। मैं कल एक डिटेल्ड, सुबह डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा लैपटॉप से। अभी तो ये मोबाइल से मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो जब लैपटॉप से बनाऊंगा तो आपको स्क्रीन में दिखाऊंगा कि क्या हुआ है। आज एक तो पाँच हज़ार करोड़ की फिर से सेलिंग की है कमीनों ने, भारत छोड़ो आंदोलन एफ आईज़ ने पाँच हज़ार करोड़ की, लेकिन आज तीन हज़ार करोड़ हमारे डी आईज़ ने भी बाई किया। तो आज बहुत बड़ा, या पच्चीस सौ करोड़ बाई किया शायद, तो भी बाकी का हमारे क्लाइंट ने बाई किया। तो एफ आईज़ की जो सेलिंग है, अगर आप ध्यान से देखोगे, कल मैं डिटेल में दिखाऊंगा। हालांकि जब मार्च 2020 थी, जहां मार्केट 3900 पॉइंट्स एक ही महीने में गिरा था, 3919 पॉइंट्स, 3919 पॉइंट की गिरावट थी मार्च में, अकेले मार्च 2020 में। उस मार्च 2020 में भी एफ आईज़ की सेलिंग पैंसठ हज़ार करोड़ की थी टोटल। मार्च की पूरी टोटल सेलिंग पैंसठ हज़ार करोड़ की थी और मार्केट गिर गया था 3919 पॉइंट्स, 3919 मार्च दो हज़ार। और उसके अगेंस्ट में डी आईज की बाइंग पचपन हज़ार करोड़ की थी। मतलब एफ आईज ने पैंसठ हज़ार करोड़ अगर मार्च में सेल किया था 2020 में, जिस महीने में Nifty 3900 पॉइंट टूटा, उसी महीने में डी आईज ने पचपन हज़ार करोड़ की बाइंग की थी। यानी कि मार्केट से नेट सेलिंग सिर्फ दस हज़ार करोड़ की हुई थी, नेट सेलिंग। आपको समझ में आया? और इस बार अभी तक आज की डेट तक एफ आईज ने सेल कर दिया है करीब करीब थर्टी एट थाउजेंड इस महीने में, और डी आईज ने बाई किया सिर्फ सत्रह हज़ार करोड़। सिर्फ सत्रह हज़ार करोड़ डी आईज ने इस महीने में बाई किया है। और आज तक की डेट में, आज तक की, अभी थर्टी फर्स्ट का डेट बाकी है, एक दिन और बाकी है। और अभी इस साल की सबसे हाईएस्ट मंथली सेलिंग जो है वो थर्टी नाइन थाउजेंड करोड़ की है, जो कि मुझे लगता है मंडे को ये लोग सेल करके वो भी रिकॉर्ड तोड़ देंगे, क्योंकि ऑलरेडी ये लोग थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ की सेलिंग इस महीने में कर चुके हैं। और आज तक की all time highest one month की सेलिंग जो एफ आई ने की है वो मार्च 2020 में की है, वो पैंसठ हज़ार करोड़ की की है, सिक्सटी फाइव थाउजेंड करोड़ की। लेकिन उस सिक्सटी फाइव थाउजेंड करोड़ में fifty five thousand crore D Is ने भी काउंटर अटैक करके बाई किया, यानी कि नेट तो वो लोग दस हज़ार करोड़ ही कर पाए। लेकिन ये पहला ऐसा महीना है जहाँ पे एफ आईज की सेलिंग को काउंटर सिर्फ फिफ्टी परसेंट भी नहीं किया है डी आईज ने, काउंटर सिर्फ फिफ्टी परसेंट किया है। तो यानी कि बाकी का फिफ्टी परसेंट माल पब्लिक ने खरीदा है। बहुत बड़ा पॉइंट मैं आपको बोल रहा हूँ। ये सब कल मैं डिटेल में आपको दिखाऊंगा। अभी आज मैं अभी मोबाइल से बना रहा हूँ तो खाली बता रहा हूँ जो जो मेरे दिमाग में फिट है। अब आज ये क्यों डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट ऊपर खुलेगा, क्यों मार्केट दिन के दौरान 300 से 500 पॉइंट ऊपर जाएगा। देखिए, अब तक जो मंदी होनी थी मंदी हो गई। मैंने आपको ट्रेंड लाइन से ड्रॉ करके भी दिखा दिया। मार्केट ने तीनों दिन, पिछले तीनों दिन जो trend line, falling trend line थी, जो एक समय मैंने कौन से कौन से पॉइंट को ऐड किया उसमें अठारह छः सौ चार और अठारह दो सौ दस, जो प्रीवियस दो टॉप्स थे। और उसके बाद ये ब्रेकआउट आया था सत्रह पाँच सौ जब मार्केट क्रॉस किया था। तो आज उस ब्रेकआउट को वापस मार्केट ने रिटेस्ट किया है, ठीक है, उसको रिटेस्ट किया है, तीन बार रिटेस्ट किया, लेकिन तीनों बार उसके नीचे नहीं क्लोज कर पाया। यानी कि वो जो रेजिस्टेंस था ट्रेंड लाइन का, वो सपोर्ट का काम कर रहा है। एक तो ये रीज़न है कि मार्केट रेजिलिएंट है, नीचे नहीं जाना चाह रहा है। दो दिन ऐसा आपने देखा कि सोलह आठ सौ के लेवल पे मार्केट गया, 836 और आठ सौ छियासठ, उसके बावजूद उन दोनों दिन में भी मार्केट सत्रह एक सौ से ऊपर आने में सफल रहा। एक दिन तो सत्रह दो सौ सतहत्तर तक आ गया क्लोजिंग बेसिस, एक दिन सत्रह एक सौ दस आया, और आज भी मार्केट सत्रह एक सौ के ऊपर ही क्लोज किया। तो तीन क्लोजिंग कंजिक्यूटिव सत्रह एक सौ के ऊपर किया, उसमें दो ऐसे दिन थे जहां मार्केट सोलह आठ सौ के घर भी दिखाया, उसके बावजूद तो मार्केट कितना रेजिलिएंट है। इतनी बड़ी सेलिंग को झेलते हुए भी मार्केट किसी भी दिन 500 पॉइंट भी माइनस नहीं हुआ, जबकि मार्च में हमने 500 क्या 700 क्या 800 पॉइंट भी इंट्राडे में माइनस देखे हैं, जो मार्च 2020। और उसमें तो सिर्फ एफ आई की सेलिंग पैंसठ हज़ार करोड़ की थी, उसके काउंटर में पचपन हज़ार करोड़ की बाइंग भी थी डी आई की, तो नेट में तो दस हज़ार। और इस बार तो एफ आई ने ऑलरेडी अभी तक इस महीने में थर्टी एट थाउजेंड करीब शॉर्ट कर दिया, थर्टी एट थाउजेंड। और इस साल का हाईएस्ट रिकॉर्ड है थर्टी नाइन थाउजेंड करोड़ का, शायद दिसंबर में आई थी वो सेलिंग, ठीक है, या नवंबर में आई होगी, वो मैं कल डाटा में दिखा दूंगा आपको। और इस महीने में थर्टी एट थाउजेंड की जो सेलिंग आई है करोड़ की, उसके अगेंस्ट में सिर्फ एफ I D I ने खाली अठारह से बीस हज़ार करोड़ का ही बाइंग किया, बाकी बाकी का फिफ्टी परसेंट पूरा माल पब्लिक ने झेला है, जो कि आज तक के इतिहास का रिकॉर्ड है। पब्लिक इतना माल ले रही है। अब पब्लिक खाली कैश का ही नहीं बोलो, अब अब इंडेक्स की बात सुनिए। इंडेक्स फ्यूचर में आज का जो डाटा आ चुका है, मैं भी यहाँ पे स्क्रीन पे नहीं दिखा पा रहा हूँ आपको, आज का जो डाटा आ चुका है वहाँ इंडेक्स फ्यूचर में, इंडेक्स फ्यूचर में एफ आई की नेट पोजीशन जो है वो sixty three thousand contract short चल रही है। कितनी शॉर्ट चल रही है? Sixty three thousand contract. Contract, एक कॉन्ट्रैक्ट कितनी भी साइज का हो सकता है, उसमें एक कॉन्ट्रैक्ट जरूरी नहीं है कि आपका फिफ्टी का ही हो। जैसे Nifty में पचास का एक कॉन्ट्रैक्ट है, लेकिन इनका कॉन्ट्रैक्ट का मतलब ये नहीं होता कि एक कॉन्ट्रैक्ट पचास का ही है, इनका कॉन्ट्रैक्ट हज़ार का भी हो सकता है। Sixty three thousand contract short में है एफ आई इंडेक्स फ्यूचर में आज, आज की डेट में आफ्टर मार्केट का फिगर बता रहा हूँ, जो फिगर आ चुका है एन एस ई की वेबसाइट पे। और वहीं पे eighty thousand contract client long में, eighty thousand contract index future में। क्लाइंट किस कदर तेजी कर रहा है आपको समझ में आ रहा है? अस्सी हजार कॉन्ट्रैक्ट क्लाइंट को मैंने पूरी लाइफ में इंडेक्स फ्यूचर में लॉन्ग होते हुए नहीं देखा। पूरी लाइफ में मैं बोल रहा हूँ, पूरी लाइफ में मैं गारंटी से बॉन्ड पेपर पे लिख के बोल सकता हूँ ये चीज़ है। अस्सी हजार कॉन्ट्रैक्ट इंडेक्स फ्यूचर में मैंने हाईएस्ट पहले कभी देखे थे तो तीस हज़ार, बत्तीस हज़ार, चालीस हज़ार बस, मैक्स टू मैक्स पचास। अस्सी हज़ार कॉन्ट्रैक्ट क्लाइंट इंडेक्स फ्यूचर में आज नेट लॉन्ग में है, आज की डेट का डाटा है। और sixty three thousand contract F I net short में है इंडेक्स फ्यूचर में। डी आईज भी इंडेक्स फ्यूचर में नेट शॉर्ट में है करीब फोर्टी फोर थाउजेंड या फिफ्टी फोर थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट। और प्रोज जो है, प्रोज मतलब, अ, एच एन आई क्लाइंट बोल सकते हो आप, तो प्रोज वो लोग है करीब अट्ठारह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग में। तो क्लाइंट की इतनी हिम्मत तो मुझे वो उसी कंपनी की याद दिला रही है जो अमेरिका में लफड़ा हुआ था, वो गेमिंग कंपनी में, जहाँ ऑपरेटर्स शॉर्ट करते गए और पब्लिक ने ऑपरेटर्स की बैंड बजा दी। तो यहाँ पब्लिक अस्सी हज़ार कॉन्ट्रैक्ट अगर लॉन्ग कर सकती है तो अब रिटेलर को मैं कमज़ोर नहीं मानता हूँ, मैं तो इनको एफ आई का बाप मानता हूँ। एफ आई का बाप नहीं, बाप का भी बाप। मुझे तो लगता है डी आईज में भी इतना दम नहीं जितना अब रिटेलर्स में दम है। अस्सी हज़ार कॉन्ट्रैक्ट लेके चल रहे हैं लॉन्ग में, जबकि उसके अगेंस्ट में डी आईज भी शॉर्ट में और एफ आईज भी शॉर्ट में है। अब आज फिर भी मैं, चलिए ये लॉन्ग है तो ये पागल भी तो हो सकते हैं, तो मरेंगे भी, ऐसा भी हो सकता है मार्केट पंद्रह हज़ार है। लेकिन मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आज सुबह डी एफ आईज की, आज सुबह जब मार्केट ओपन हुआ था, यानी कि कल तक की एफ आईज की पोजीशन करीब करीब, अ, forty three thousand contract short थी। कितनी शॉर्ट थी इंडेक्स फ्यूचर में? Forty three thousand contract short थी कल तक, यस्टरडे तक। उसका इफेक्ट आज दिखा आपको मार्केट में। मार्केट एस जी एक्स माइनस दिखा रहा था, लेकिन मार्केट खींच के तीन सौ पचहत्तर तक लेके गया।
ठीक है? वो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि एफ आई की इंडेक्स में नेट लॉन्ग पोजीशन 33% पे आ गई थी। अब ये नेट लॉन्ग, नेट लॉन्ग क्या होता है वो भी कल मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा वीडियो में, ठीक है। इंडेक्स का नेट लॉन्ग क्या होता है, तो नेट लॉन्ग परसेंटेज जब भी मैंने देखा है 50 के नीचे आ जाता है एफ आई, तो एफ आई जनरली फिर बाइंग करना पड़ता है उनको मजबूरी। तो आज वो 33% पे आ गई थी नेट लॉन्ग। 50 के नीचे लोग जनरली सेल करते ही नहीं, 50 पे आ जाती है। अगर इनकी नेट लॉन्ग 50% से नीचे आ जाती है तो फिर इनकी सेलिंग थम जाती है। तो आज तो 33% पे नेट लॉन्ग आ गई थी इनकी इंडेक्स फ्यूचर में, तो इसीलिए मार्केट आज 300 पॉइंट खींचा। अब आज जो है, आज रात को अभी जो डाटा आया है, अब ये लोग आ गए 27% पे, 28% पे, यानी कि मार्केट मुझे डाउट नहीं है कि 500 पॉइंट भी भाग जाए मंडे को। इतना ज़्यादा नेट, नेट लॉन्ग में इतना कम परसेंटेज मैंने एफ आई का पूरी ज़िंदगी में नहीं देखा। पूरी ज़िंदगी में इनका नेट लॉन्ग कभी भी 30 के नीचे मैंने देखा ही नहीं है। अब ये नेट लॉन्ग क्या होता है, जैसे एफ आई के कुछ पार्टी लोग, कुछ एफ आई शॉर्ट में रहते हैं इंडेक्स में, कुछ एफ आई लॉन्ग में रहते हैं। तो total short and total long को पहले ऐड कर लीजिए और उसमें से जितने टोटल लॉन्ग है ग्रांड टोटल से टोटल लॉन्ग का परसेंटेज निकाल लीजिए, मैं कल दिखाऊंगा आपको, ठीक है। तो ऐसे नेट लॉन्ग परसेंटेज निकलता है। तो ये बहुत, ये, ये सारी चीज़ें आप बहुत कम लोगों को पता है, मैं सिखाऊंगा कल भी ये भी। तो इस, ये एक कारण है कि मैं बोलता हूँ एफ आई भयंकर शॉर्ट कवरिंग करेंगे मंडे को। मैं आपको लिखित में दे सकता हूँ, चाहे आप लिखवा लीजिए मुझसे। मार्केट किसी भी हालत में 200 से 300 पॉइंट तो 150 से 200 तो ऊपर खुलेगा, 150 तो मान के चलिए, और दिन के दौरान 300 से 500 पॉइंट ऊपर जाएगा और इस बार टिकेगा भी, क्योंकि बजट है हमारा event. Don't take lightly budget. और मार्केट जितना गिरावट करना था कर चुका। अब 31 तारीख को ये तुम्हारी अमावस्या भी है तिथि के हिसाब से, हिंदू तिथि के हिसाब से, तो अमावस्या से तेज़ी की शुरुआत होगी और पूर्णिमा तक मैं तेज़ी मानता हूँ मार्केट में, पूर्णिमा तक। पूर्णिमा मतलब 15 दिन, 15 दिन मार्केट तेज रहेगा। इनमें एक दो दिन ऐसे गिरावट के भी आएंगे, लेकिन 15 दिन में मार्केट हो सकता है 19,000 तक पहुंचा देगा। सत्रह एक सौ पे है ना, 19,000 मैं आपको दिखाऊंगा। चलिए, मैंने तो 18,000 का गारंटी, लेकिन आपको 19 भी दिखाऊंगा। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद। कल सुबह डिटेल्ड वीडियो।